Hi guys, Radhika Neer kitchen में आप सभी का स्वागत है। आज आप सभी के लिए बनाने जा रही हूँ Himachali rajma. ये बनाने के लिए ये कुछ खड़े मसाले हैं और ये क्रश किया हुआ लहसुन, अदरक और मिर्ची का पेस्ट है। राजमा जो है मैंने वो बॉईल कर लिए हैं और साथ में ये ऑयल डाला है पैन में और इसमें अब खड़े मसाले डालेंगे। सबसे पहले जो साबुत मसाले बोलते हैं, इसमें जीरा डाला है एक चम्मच, दो बड़ी वाली लाल मिर्ची डाली है, ये काट के नहीं डालेंगे, साबुत डालनी है। दालचीनी एक पीस दालचीनी का, एक बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची, बड़ी इलायची ज़्यादा नहीं डालनी है, दो लौंग डालने हैं इसमें। इससे इसकी फ्रेगनेंस जो है बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। कड़ी पत्ता डाल देना है। देखें कड़ी पत्ता चटकने लगे या आपको लगे इसका चटकना बहुत ज़रूरी होता है। उसके बाद में इसमें फूल मसाला डाल देंगे। फूल मसाला डालने के बाद हमने चम्मच से इसको अच्छे से चलाना है, ठीक है। सर्विस स्पून लेना आपने, इसको अच्छे से चलाना है। और चलाने के बाद देखिए अब इसमें डाल देना है कड़ी पत्ता और थोड़ा सा कटा हुआ हमने इसमें पालक डाल दिया है ना साथ में। कुछ पत्तियाँ जो हैं वो पालक की डालनी है बीच में, कटी हुई डालनी है। और साथ में डाल दिया इसमें प्याज। प्याज लंबा लंबा काटा, देखिए बारीक प्याज नहीं काटना है इसमें। हिमाचली जो सब्जियाँ बनती हैं उनमें सबसे बड़ी बात तो ये होती है जब ये प्याज कटा होता है वो भी स्लाइस में बड़ा अच्छा लगता है देखने में। और ये जो बॉइल्ड राजमा है ये मैंने अलग से निकाल लिए हैं। इसकी फ्लेम जो है गैस की वो कम रखनी है, बहुत ज़्यादा रखेंगे तो मसाला हमारा जलने लगेगा, इसलिए इसकी जो फ्लेम है वो कम रखनी है। अब इसमें जो मैंने पेस्ट बना के रखा है, लहसुन अदरक और दो मिर्ची, हरी मिर्ची डाल के वो अच्छे से मिक्स कर लेना है। अभी जो हम डाल रहे हैं लहसुन का पेस्ट, हम पहले भी डाल सकते हैं, लेकिन पहले डालने से हमेशा नीचे लगना शुरू हो जाता है, इसलिए हम इसको बाद में डालेंगे। पहले प्याज डालना है, उसके बाद ये पेस्ट डालना है और बीच में डाल देंगे बटर। बटर कब डालना है? जब हमारा प्याज अच्छे से भून चुका, उसके बाद हमने इसमें बटर डालना है। चाहे तो आप घर का डाल सकते हैं, मैंने अमूल बटर डाला है इसमें। उसके बाद ये कटा हुआ टमाटर डालेंगे इसमें, दो टमाटर डाल देने हैं और अच्छे से सर्विस स्पून से इसे चलाना है। मेन आपका ये रहेगा कि मसाला जो आपका वो नीचे ना लगे, तो इसे चलाते रहिए।
और ये जो राजमा, ये बड़े ज़्यादा ही अच्छे बनने वाले हैं ये। अब ये जो ये मसाला छोड़ रहा, देखिए जो तेल छोड़ रहा है ये मसाला हमारा, इसमें मैंने आधा चम्मच नमक का डाला है, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, क्योंकि नमक पहले से ही राजमा में डाल चुकी हूँ। आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, इसमें हरी मिर्ची भी डाली है तो लाल मिर्ची जो है वो कम डालूँगी। काली मिर्ची आधा चम्मच, इसको अच्छे से हिला लेना है। अच्छे से इसे चलाते रहिए, इसको चलाना बंद नहीं करेंगे। चलाना बंद करने पर ये लग सकता है नीचे। अब इसमें राजमा का जो है, बॉयल्ड राजमा का पानी जो है वो डालना है, ताकि जो उसका टेक्सचर है उसी से चेंज हो जाएगा सारा, अच्छे से मिक्स हो जाएगा ये। थोड़ा थोड़ा डालेंगे, एक साथ भी डाल सकते थे लेकिन कम कम ही डालना है हमने, थोड़ा और डालना है। लेकिन जब ये राजमा वाला जो बॉइल्ड पानी डालना है तो इसमें राजमा नहीं डालें आप बीच में ना, वो अलग से रखें। आधी कटोरी इसमें दही की डालनी है, दही को अच्छे से फेंट लेना है और ये दही इसी मसाले में डालना है और फिर से अब इसको लगातार चलाना है। लगातार चलाएँ ताकि दही जो है हमारा वो फटना नहीं चाहिए। इसको चलाते रहिए, चलाने से ये क्रीमी सा बन जाएगा। लगातार चलाएंगे आप, अगर नहीं चलाएंगे तो ये दही पानी छोड़ देगा। इसमें थोड़ी सी मैंने चीनी डालनी है, छोटा आधा चम्मच चीनी का डालें, ज़्यादा नहीं डालना है। तो देखने से पता चल रहा है अभी इसका जो टेक्सचर देखिए पूरा अच्छी तरह से चेंज हो चुका है। हमारा ये जो मसाला है ये रेडी हो चुका है, ग्रेवी हमारी ना अच्छे से रेडी हो गई है। अब इसमें ये जो बॉयल्ड राजमा वो डाल देने हैं। आपने ये देख लेना है दबा के कि हमारे राजमा जो पक चुके हों, अच्छे से पक गए हों तो उसके बाद ही इन्हें मिक्स करें। और ये आप बच्चों के टिफ़िन में पैक कर सकते हैं, घर में गेस्ट आ जाए तब एकदम से बन सकते हैं, लेकिन बस आपने बॉयल करके रखे हो तो आपके लिए इजी होगा। अब इसको पाँच मिनट के लिए छोड़ना है ऐसे ढक्कन लगा के। थोड़ा सा बॉयल्ड राजमा का पानी में मैंने इसमें डाला है आधी बाउल, ज़्यादा नहीं डालना है। वो इसको अच्छे से हिला देंगे।
बस इसको चलाते रहना, चलाना इसको बंद नहीं करना है। मुझे खाने के टेस्ट से पता चल जाएगा कि ये जब हम बाद में इसको बिसल नहीं लगवाएँगे वो ज़्यादा अच्छा बनेगा। अब ये खाने के लिए बिल्कुल रेडी है, इनको सर्विस स्पून में सर्व करने के लिए डालूँगी मैं। हमारे राजमा जो हैं बन के तैयार हो चुके हैं। Thank you.